ओके सो इससे प्रीवियस लेक्चर में हमने बताया था कि एब्डोमेन से जो टेश्टी से वो नीचे की तरफ आता है कहां इस प्रोटम में आता है तो आखिर ऐसा की होता है वाई दपोपर डिसेंडेंट इस रिक्वाइड ठीक है कुश्चिन यह हमारा वाइड the proper proper descendant is why the proper descendant of testis is required तो ऐसा क्यों होता है तो इस पॉर्म जो होता है इस पॉर्म होने के लिए हमारे बोडी से से दो धिरी कम टेंप्रेचर चाहिए होता है ते स्काव रिखाइट से लिघ्री चेल्सियस अस फॉर्म को था दो दिग्री कम चाहिए होता है एक तो इस वाओड़े टेंप्रेचेर से दो डीघ्री कम चैहिए होता है वरे complete fertility तो में यह पर लिक सकते देस्पॉर्म रिक्वायर्स अ लेस्दान तू डिग्री सेल्सियस प्रॉम था अक्टूल बोडी तेम्परेचर से इस पॉर्म को दो डिग्री कम टेम्परेचर चाहिए होता तेगे तो एब्डोमेन में अब्डोमीनल रिजन का कितना टेम्परेचर होगा फिर अब्डोमीनल रिजन में टेम्परेचर कितना होगा 37.5 डिग्री सेल्सियस जो कि हमारा एक्शल बोडी तेम्परेचर है और इस प्रोटम का टेम्परेचर कितना हो जाएगा इस प्रोटम का होता है जो की जरूरी होता है इस पर्म का मैचुरेशन के लिए ठीक है इस पर्म के कॉंप्लीट फॉर्टिलिटी के लिए तो हम यह कह सकते हैं दप्रोपर डिसेंदेंट इस कॉंप्लीट फॉर्टिलिटी एज इस पॉंप्रिक्वार्स टू डिग्री लेश टेम्परेचर टेम्परेचर तो यह समझ में आप लोगों को आई होगी देट वाई प्रोपर डिसेंदेंट टेस्टिस इस प्रोटम में हाना होता है ठीक है तो यह तो मैंने बता दिया तो बच्चो हमारा नेक्स टॉपिक जो है हम इसमें प्रोटम देखेंगे देखिया अ कि इसप्रोटम के बारें पर फॉर इस प्रोटम जिसको में स्कोटल सैग भी क्या सकते हैं सैग राइक मिंस पाउच लेक इस्ट्रक्टर होता है श्कूटल सैग और एक्स्ट्रा एब्डोमिनल एक्स्ट्रा एब्डोमिनल ए ए काविटी इक्स्ट्रावड्यमिनल के बाँर होता है इसलिए इसको एक्स्ट्राव हमें मैंने बताया था rest pract कोול怎么 यक पाउच होता है जो abson कि के नीचे होता है तो कि यहां पर मिलक सकता है वह स्कूर्टम क्या है पाउचलाइक होता है ठीक है और इसमें दो मसल्स होते हैं the is a pouch structure पहला तो पाउसले के स्ट्रक्चर हो गया और इसमें कितने टाइब का मसल्स हो गया ऐसे टू मसल्स यहां पर दो मसल्स होते हैं यह भी बहुत इंपॉर्टेंट देरा तू मसल्स पहला हो जाएगा first will be datus muscles d a r d o s पहला होगे datus muscles और दूस्टरा हो जाएगा cremeister muscles क्रीमेस्टर मॉसल्स ओके सो दो टाइप का मॉसल्स होगा इस को टम में पहला डाटोस और दूसरा क्रीमेस्टर जो डाटोस मॉसल्स होता है वह स्कीन होता है इस के आई डबल न इडी मतलब बाहर बाहर प्रेजेंट होता है और इस कनेक्टेट टुदा अप्टोमें भाया इंड्विनल कैनल ठीक है और जो क्रीमेस्टर मॉसल्स से क्रीमेस्टर मॉसल्स सस्पेंड़ रोते हैं सस्पेंड़ आइप इन डाइगरम मैं यह आपको इतने क्या गाक्ट Sin क्यां करता यह कंट्रैक्राइक क्या रिलाक्स बस्ते कि यह यह आदऄ और पोगवा यह यादि जहाट दू ऐसाफ्ट चांग शुब Свसक्राइब टाइट वरूपरमीय वाय तुमेंटेंटें अपडिस तोलह सब्सक्राइब है या तो रिलाक्स होता है ठीक है प्रकाइब हूड कोता है शब्रेश एक बादेस्तेंटोर बूम कहते हैं अभी वह नहँनेاذ की अऊप तब सानों सब्सक्राइब that is why it is called as temperature regulator of the testis if the temperature decreases of the temperature decrease हो जाता है अगर बाहर का तेम्परचर कम हो रहा है ठीक है माहलो दिसम्बर का महीना है या जन्वरी का महीना है ठीक है बाहर का तेम्परचर डिक्रीस हो रहा है okay then what will happen if the temperature is decreasing outside then the muscles will contract है तब यह मसंट्राक्ट होगा और कंट्राक्ट होगा okay contract and the testis will move where move towards the upper side जो टेस्टी सोगा वो उपर की तरफ मूफ करेगा ठीक है जैसे मालो और स्कूर्टम में क्या यह टेस्ट इज़ एंड इन इस्कूर्टम वाटर देर आफ मसल से कितने टाइब के मसल्स ने बता है डाटोस मुसल्स अब क्रिमेश्टर मुसल्स टीक है यह दोनों क्या है तो यह तो यह कहां और ऊपर की तरफ क्या होता है ठीक है अब्डोमेन का टेंप्रेचर इस्कूर्टम से ज्यादा है ना थेक है तो आपडोमेन का जो टेंपरेचर है वो स्कूर्टम से ज्यादा होता है ओके डाट इस वाइब इस इस टेस्टीजार मुविंग तो अपर साइड अब मालो अगस्त का महिना जून जुलाई जैसा भी गर्मी का दिन ठीक है तो तो टेंपरेचर क्या होता बाहर इन समर ठीक है अगर हम समर का बात करें तो सब्सक्राइब तो इस तरह से जो होता है यह मेंटेन करता ठीक है इसको फिर से हम समझाते है आप लोगो हाँ हाँ तो मैंने अभी भी क्या बता आप लोगों को इस पूर्टम के बारे में जो इस कुम है और इसे हम क्या क्या चैसे चैसे रिप्सका ध्यान से सुनिएग एग्दम पेरेचर घुलेटर of testis ठीक है यह testis का temperature को regulate करता है ठीक है अब कैसे regulate करता है तो regulate करने के लिए इसके पास दो muscles है for regulating the temperature that's got a mess how many muscles to muscles ओके बहुत important question लिए पहला हो गया datto's muscle thatto's muscles हो गया पहला और दूसरा हो गया कौन सा mr master muscle कि डाटोस इस फॉस्ट वन एंदे क्रीमेश्टर इस दस्टेंड वन ओके ना हाउ दे रिपुलेट यह हम बता रहे हैं आप लोगों को कि अब बना लेते हैं यहां तो अभी मैं क्या बता रहा था आप लोगों जो टेंपरेचर रेगुलेट कौन कर रहा है कर रहा है कैसे कर रहा है थो मसल जाते हैं एक गलटोस और डूसरा ठीक क्या है तो अब यह कैसे कर रहा उसको देख लेते हैं जैसे यह वह गया एब्डॉमन औई अ है मैंने 40 में लिखा ए आ sees स्कोा यह स्कोड इससी अभी से लिए यह दूर दूर विकाज इन समर सीजन अब बात कर रहे है जब टेम्परेचर बाहर का ज्यादा होता है तो समर सीजन में और एडी क्या होता है कि एक्सटरनल एंवार्टमेंट का टेम्परेचर क्या होता है वह हाई होता है टेम्परेचर आउट साइड है इस हाई यहां पर क्या होगा कि अब मालो विंटर सीजन का बात करें विंटर सीजन में क्या होता है विंटर सीजन में बाहर में तो यह जो एक्सक्रोटम क्या करेंगा तो जब यह चोटा होगा एक्ट इसटोट कंट्राइक हो रहा है और अपर साइड वर्डिक अप्वार्ड यह कोशिज करा है जिसका कि इसको उतना टेंपरिचर चाहिए क्योंकि अगर इसको वह टेंपरिचर नहीं मिला तो फिर क्या होगा सब्सक्राइब को तो हम क्या कह सकते हैं कि यह जो डाटोस मसल्स और इसका करते हैं यह काम करते हैं इसको समख कर रहा है इस को टम क्या है इस पोटम इस क्या कर रहा है तो यह दोनों मसल्स क्या कर रहा है यह दोनों मसल्स रिलाक्स हो रहा है यह दोनों मसल्स और रहा है तो इस तरह से यह जो इस पोटम में टेंपरिचर को रेगुलेट करता है किसका टेंपरिचर को रेगुलेट करता है ओके नाव नाव लेट से लुक अट डाइग्रामेटी के लिए डाइग्रामेटी के लिए इक भी इसका भी देख लेते हैं वही अच्छी तरह से आई में एक डाइग्राम देने वालों आप लोगों को कि अग्राम जब तक कलर पूल आओ तब तक मजा नहीं आते हैं तो सबसे पहले में इस पोटम बनाते हैं कि अच्छी बोर्ड पर बनाने तो ठीक है लेकिन इसका जब बात आता है थोरह सा हाथ ठीक से बैठा वाने फिर भी मैं कुसिस कर रहा हूं कि वाइट पोर्ड पे कि कि अब दिस इस गर्ड़ दिस दा स्कूर्टम कि यह यह सैग लेके स्ट्रक्चर है जब पाउच लेके स्ट्रक्चर भी बोल सकते हैं खैला जैसा अब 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 बाहर की तरफ क्या होता है आप यहां पे पीविक हेर पाए जाए जाए होते हैं यहां पर होते हैं यह सिस्दा कैक्टिस्टिक्स अप मैमल बॉड़ी है इस इस दा प्यूबिक है यह बाहर की तरफ प्यूबिक है रहें अब अब मुस्टिक्स का है अब यहां पर ले लेते हैं तो मैंने कहा था जो डाटोस मुसल्स है वो होता है स्कीन मतब बाहर बार होगा इसके कॉंटेक्ट में रेट कलर से बना रहा हूं ठीक है आप लोग जड़ा साइस पर ध्यान दिजेगा यह मॉसल्स है और यह कौन सा मॉसल्स है तो डाटोस मॉसल्स यह आउटरीजिन टेक्ट है यह डिर्क्ली स्कीन देव उसमें मिला हुगा थी तो यह विच्ट मॉसल्स विच आंव द्रॉइंग यह को डाटोस मॉस्ट करें यह करें कि दिस मुसल से डार्टोस देन अब डार्टोस के ऊपर क्या होगा क्रीमेश्टर होगा ठीक है मैंने क्रीमेश्टर क्या पर अब इसके ऊपर क्रीमेश्टर मिलें अब लोग को इसका लोकेशन दिख्राइब हो जाएगा एक्टम तुम मैंने अभी अभी सम्झाया था आप लोगो को डार्टोस मुसल्स अंप्रिमेश्टर मुसल्स वाटेजू देगाट्रेक्ट अभी अग्स अपर दिख्राइब लेता हैं इसे इसे तो मैंने का था प्यूबिक है यह हो गया यह होगा प्यूबिक है जो कि आफ्टर प्यूब्रीटी इस प्यूबर्टी के बाद ही डिवलप करेगा यह मैंने करेक्टर होता है देन यह होगा स्कूर्टल सैख इस प्रोडल सैख पाउच लाएक स्ट्रक्चर है अब यह जो पहला मसल्स है इसको बोल रहा है डार्टोस मसल्स तार्टोस मसल्स ठीक है यह डार्टोस मसल्स हुआ और यह जो आपको ब्लैक ब्लैक कलर का दिख रहे है यह मसल्स हो गया क्री मैस्टर मुसल्स तो आप लोगों को डार्टोस मसल्स प्रीमेस्टर मसल्स का लोकेशन पता चल गया और यह कैने ना और किस को करके रक्याथ कि सब्सक्राश्पर पर यह फिर फाहलाफ्स सब्सक्राइब अब आसे अधे बनाव्य दो गया जा हम यह दोगा और यहोगे तुस्राश्टिस्स प्रेस्स सब्सक्राइब निचे हो गया लेकिन आप तो को यह पता होना चाहिए दोनों का साइज सेम ओल्मुस्ट सेम रहता थे लिए मैं कुछिस करता हुआ सब्सक्राइब बोथ देम हाद अल्मुस्ट इक्वल साइज इसको बोलते हैं मीडियन राफिट क्या बोलेंगे मीडियन राफिट र-A-P-H-E okay and as I said here abhi thadar पहले मैन आप लोगो बताया था that the testis will be attached with the with the scrotum by a band of connective tissue यहां पर मैंने कहा था टेश्टीस विल बी अटाश्ट विद देस्ट्रोटम भाया बैंड ऑफ कनेक्टिव टीसू एंड इस बैंड इस वाट वेरी इंपॉर्टेंट इस बैंड इस वाट अभी बहुत बार में बता तुका हूं वेरी गुबर्णा कुलम ध्यान से गनम पर आप यह और यह तो आया है तो आए तो किसके थूँ आएगा इंग्विनल गैनल के तो अब हम यहाँ पे इंग्विनल गैनल बनाने वाले इस इस देश्टा अब यहां इन विनल के दूट कि यह कैनल कि आप लोग बनाने का कुछिस किजिएगा इसको ठीक है बाइर नोट से नोट से साथ से में दे रहा हूं कि इच एंड एवरिटिंग इज एक्स्प्लेंड एड इस दो कैनल लाइक एस्ट्रॉक्चर ठीक है इसी कैनल क्या कैते इंड विनल कैनल इंड एक नलो किया इंड विनल कैनल विनल कैनल इस इन इन्विनल गैनल नाव दियर विल बी इस फार्मेटिक पॉर्ड अब यहां पे इसको सब्सक्राइब अब यह देखो यह कॉर्ड लेके स्ट्रक्ट्ट्ट्र है ठीक है कि इसको स्ट्रक्ट्ट्र को दिख रहा है इसको स्पार्मेटिक कोड़्क टेखो टेस्ट्टीस के साथ कर्फेंग थे कैनल कैनल एक ना अनादर स्टुक्चर देर विल भी अ हर्णिया यहां पे एक शुटा सा इसको हर्णिया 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 कि शुटा संद्सक्राह पार्ट अ हर्णिया घॉट क्या सब्सक्राइब ब्रद्ट्सु कि शुट्टिस विल थे खाम के लाइट को टुस्ट्ट इसाट्टिस अनि इस दर इंटेज यह क्या हो वित कॉर्ड इस पार्मेटिक कोड यह दिख रहा है यह बहुत इंपॉर्टेन से पुचक्षिन आता है इस पर मैटिक कॉर्ड सी ओ र्ट अब इस पॉर्मेटिक कॉर्ड है काद मतलब क्या हो था कालेक्षिंट यह है ame कढ़ कोँ कैसे बिपाइन कर सकते है it is the collection of collection of vessel vessel जैसे ब्लाद दिसल्स बेसल्स हो गया थें नर्बस वगया तुछ नर्बस आता है यहां पर आप एंड डॉट मतलर गॉट करता है थेल्ड लॉट डॉट गॉट डॉट दॉट रॉंट फ्रों दो अश्टिस्ट आगए डॉट रॉंस तू एंड फ्रॉंट गॉटिस्ट गॉ जो टेश्टिस तक आता है और टेश्टिस इस बहुत पर देश जाता है तो एंड फ्रॉम्धे कर रेकिए और यह इंट्विन हर्णिया इसको हम कहते हैं इस करें करें सुनते होगे आप लोग के हर्णिया तो यह लंबा हो जाता है जो है ऐसे तो नहीं पूछते लिए में क्या क्या होता है इसमें क्या क्या होगा तो पहला होगा कर देशनीयाग फेरी तर्से शनक कर दिया वुट के व्रों पॉन्र मेंक वर्णेशन जैंटन को दाए को सित्रैंटेसग करेंगि तो इसक आँ व सब्टेकर व गकार इसवा निःनिकत ना यह हो जाएगा एक्स्ट्राइब्रमिनल क्या रहे है यह जो फिगर हो गया यह इस प्रोटल साइक का फिगर हो गया यह आप कह सकते हो यह कि काम एंग क्री एंग करेगा कि रिलाक्स करेंगा और यह पर यहां पर यह क्या है क्या है क्या है लोगन नर्स दांट्स तुन फ्रॉप मिन जाता भिए तुन फौर्म ओक्व कि ना इस प्यूबिक एक बारे में बताया मीदियन ड्राफिक बारे में बताया ठीक है इच एन एबरी थिंग इस डिसकर्श्ट अब्सक्राइब सब्सक्राइब हो गया आप लोगों को समझ में आया होगा इस पूर्डम का जो हमने जिक्र किया इदर को आपको समझ में आया होगा ओके सब्सक्राइब